नमस्कार, इस वीडियो में हम समझेंगे कि एक राजस्थान सरकार का एक राज्य कर्मचारी जो जून 2023 में सेवानिवृत्त हो गया, लेकिन MACP जो मॉडिफाइड एसीपी राज्य सरकार की ओर से दी गई है उसका लाभ लेना चाहता है। उसे तीन एसीपी लगने के बाद में वो सेवानिवृत्त हुआ है, इसलिए तीसरी एसीपी जो लेवल तेरह की बजाय उसको चौदह का लाभ दिया जाना चाहिए था, लेकिन उसका फिक्सेशन और पे फिटिंग किस प्रकार से होगी और पेंशन रिवाइज है वो कैसे करवानी है, क्या प्रोसेस है, संपूर्ण चर्चा हम इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक राज्य सरकार का कर्मचारी जो जून 2023 में सेवानिवृत्त हो गया, उसने 27 साल की सेवा है वो मार्च 2023 में पूर्ण कर ली थी। उसे एससीपी में, एससीपी जो तीसरी मिली है वो एल बारह से एल तेरह पर मिली है, जबकि मिलना चाहिए था एल चौदह। अब उसके लिए उसे क्या करना पड़ेगा, आ, क्या प्रोसेस रहेगी, एक तो पेंशन रिवाइज करवाने में, आ, पेंशन का एरियर लेने में और ग्रेजुएटी रूपांतरण, सभी प्रकार के एरियर का लाभ कहाँ से मिलेगा, एरियर कौन बनाएगा, संपूर्ण चर्चा हम इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं। सबसे पहले वो एक अध्यापक था, यानी कि ग्रेड थर्ड एल टू का अध्यापक था। तो ऐसी स्थिति में MACP के जो आदेश होने हैं वो जिला स्तर से होने हैं प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत, क्योंकि एल टू और एल वन के लिए जिला स्तर से और सेकंड ग्रेड के लिए डीडी स्तर से, और अगर वो लेक्चरर था तो उसी स्थिति में उसे निदेशक को ये पावर दी गई है कि वो MACP के आदेश करेंगे। ठीक है, और ये दरअसल जैसे ही जिला स्तर से आदेश हो जाएंगे तो जिला स्तरीय आदेश और विभाग का जो वित्त विभाग का आदेश था उसका हवाला देते हुए अंतिम जो स्थान था जहां से वो कर्मचारी सेवानिवृत्त हुआ है वहां से एक बार पे फिटिंग होगी दोबारा से, क्योंकि उनकी जो MACP है उसका लाभ देते हुए उसकी पे फिटिंग की जाएगी और उसी के आधार पर उसका रिवाइज फिक्सेशन किया जाएगा, क्योंकि वो कर्मचारी एक अप्रैल 2023 को सेवा में था, तो ऐसी स्थिति में उसे MACP का लाभ दिया जाएगा। तो कैसे दिया जाएगा, जो अंतिम विभाग कार्यालय है, अंतिम ऑफिस है जहां पे उसने काम किया है, वहीं का डीडीओ उसका रिवाइज फिक्सेशन करेगा और उसी के आधार पर उसकी रिवाइज एलपीसी जारी होगी। रिवाइज फिक्सेशन होने के बाद में वहीं से एक तो रिवाइज ग्रेजुएटी, वेतन, जैसे कि मार्च से जून के बीच में वो सेवा में रहा है तो ऐसी स्थिति में वहाँ का जो वेतन का एरियर है वो दिया जाएगा और ये जो प्रकरण बनाकर पेंशन विभाग को भेज दिया जाएगा। तो पेंशन विभाग को जैसे ये प्रकरण जाएगा तो उसके बाद में उसके लिए अलग से ग्रेजुएटी और रूपांतरण जो पीएल का भुगतान हुआ है उसके लिए अलग से भुगतान किया जाएगा। जब तक वो सेवा में था तब तक का संपूर्ण पैसे है वो दिया जाएगा संबंधित विभाग की ओर से, संबंधित कार्यालय की ओर से। और जैसे ही उसकी पेंशन बनती है, जो जून के बाद में जितनी भी उसने पेंशन उठाई है तो वो पेंशन भी रिवाइज होने वाली है। उसका एरियर संबंधित जो पेंशन विभाग है उसके द्वारा जारी किया जाएगा, वो उनका काम है, वो उसके आधार पे जारी करेंगे जिस आधार पे हम यहाँ से एलपीसी जारी करेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, उस कार्यालय में जाना है, वहाँ पर पे फिटिंग करवानी है और उसके बाद में रिवाइज एलपीसी जारी करवानी है और उस प्रकरण को पेंशन विभाग को भेजना है। जहाँ तक सेवा में था उनका एरियर है वो विभाग की ओर से देय होगा और सेवा के बाद में पेंशन विभाग की ओर से सारे रिवाइज पेंशन के अनुसार उसका एरियर देय होगा और उसके बाद में रिवाइज पेंशन भी जारी कर दी जाएगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।